कॉंग्रेस सरकार में आदिवासियों के पट्टे वापस 4,000 रुपए तेंदू पत्ता समर्थ है OBC को फिर से 27 फीजदी आरक्षन और होगी जातिगत जनकरना बढ़ाईए हाँ कॉंग्रेस के साथ फिर कमलनाथ खुशाल परिवार कॉंग्रेस सरकार बढ़ाईए हाँ कॉंग्रेस के साथ फिर कमलनाथ भोपाल की मद्ध विदानसवा से कॉंग्रेस के प्रत्याश आरिफ मसूद शेतर की गली-गली में जाकर लोगों से मुलाखात कर रहे है जन संपरके के दोरान आरिफ मसूद ने बड़ा दावा करते हुए कहा है कि मद्ध प्रदेश में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार बनने जा रही है कॉंग्रेस 150 से ज्यादा सीट जीतेगी विदानसवा चुनाओं में कुछ ही दिन बाकी है ऐसे में आरिफ मसूद लोगों से संपरक साधने का कोई भी मौका नहीं छोड़ रहे है भौपाल की मद्ध विदान सबासे कॉंग्रेस प्रत्याश श्री आरिफ मसूद शेतर की गली-गली में जाकर लोगों की समस्याओं को सुन रहे है और उन्हें कॉंग्रेस के वचन के बारे में बता रहे है इस दौरान आरिफ मसूद ने कहा कि कॉंग्रेस 150 से ज्यादा सीड जीते गी और मध्यप्रदेश में कॉंग्रेस की सरकार वनीगी मसूद ने कहा कि उन्हें चुराम में शीर्ष नेतरत्व का पूरा समर्थन मिल रहा है कॉंग्रेस सरकार में गेहु की MSP 2600 रुपए धान की 2500 रुपए 3000 तक बढ़ाएंगे दो लाग तक कर्ज मां, पांच होर्स पावर तक बिजली मां बढ़ाईए हाथ कॉंग्रेस के साथ फिर कमलना कॉंग्रेस सरकार देगी सबका अधिकार कॉंग्रेस सरकार में आदिवासियों के पट्टे वापस 4000 रुपए 3500 अमर्थ हैं OBC को फिर से 27 फीजदी आरक्षन और होगी जातिगत जनगलना बढ़ाईए हाथ कॉंग्रेस के साथ फिर कमलना